लव लेटर ये दुनिया बहुत तरक्की कर रही है और करनी भी चाहिए, तभी तो हम आगे बढ़ेंगे। आज हमें किसी तक अपनी बात पहुंचानी हो तो उसके लिए ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं। एक मोबाइल नाम की मशीन को उठाया, नंबर दबाया और कर ली बात। लेकिन यह सब पहले इतना आसान नहीं होता था। उस जमाने में लोग लेटर लिखते थे। बोले तो लेटर जैसे रिसीव करने में और रिप्लाई करने में बहुत टाइम लग जाता था। लेकिन एक चीज़ है जो ना तब बदली थी और ना ही अब। प्यार करना। पहले प्रेमी प्रेमिका एक दूसरे को खत लिखकर बातें और भावनाओं का इजहार करते थे। और आज हम आपको एक ऐसी ही प्रेम कहानी सुनाने वाले हैं। प्यार जो पॉलिटिक्स के साथ हुआ, जिसकी शुरुआत हम उस लेटर से करेंगे जिसे एक प्रेमिका ने अपने प्रेमी को तब लिखा जब वो बीमार था और वो चाहकर भी उससे मिल नहीं सकती थी। लेटर में है एक नेता जो पहले एक्टर था, फिर एक स्टेट का सबसे बड़ा लीडर बन गया और है एक एक्ट्रेस जो भी बाद में नेता बनी। यह लिखा था महिला ने नेता के लिए। पहले लेटर सुनिए, फिर आगे की बात करते हैं। प्यारे एमजीआर, लगता है आप मुझसे बहुत ही ज़्यादा नाराज़ हैं। शायद इसलिए उस दिन आपने मेरी तरफ़ देखा भी नहीं। यदि मैंने आपकी भावनाओं को ठेस पहुंचाई हो तो मुझे माफ़ कर दीजिए। मैं किसी से जानकी के बारे में बात नहीं करूँगी। मैं आहत थी, इसीलिए शायद मैंने कुछ कह दिया होगा। मदुरई में जो हुआ उससे मैं इतना परेशान थी कि मैंने अपने मित्र शशि से इस बारे में बात की और अपनी सारी भावनाएँ उसके सामने खोल कर रख दी। लेकिन अब इसके आगे मैं अपना मुँह नहीं खोलूँगी। मेरे इस बिहेवियर के लिए मुझे माफ़ कर दें और मुझ पर गुस्सा ना करें। आपके सिवाय मेरा है ही कौन? आपको छोड़ के मैं कहाँ जाऊँगी? क्या मैं आपकी अपनी अम्मू नहीं हूँ? मैं ये लेटर अनगिनत किसेस के साथ लिख रही हूँ। हमें मिले एक हफ़्ते से ऊपर हो चुका है। प्लीज़ कल तो मुझे आप अपने आप से मिलने दें। प्लीज़ मुझे और सजा ना दें। क्या आप भी महसूस नहीं कर रहे कि आपके लिए मेरा प्यार सबसे ज़्यादा है? और ना ही इसमें कोई चेंज हुआ है और ना कभी होगा। मेरे मरने तक तो इसमें कोई चेंज नहीं आएगा। मुझे सिर्फ़ और सिर्फ़ आपकी चाहत है। आपकी अम्मू।
इस लेटर में आपको एक औरत का प्यार और रिक्वेस्ट तो दिख रही होगी, जो अपने प्यार से मिलना चाहती है, उसे एक बार देखना चाहती है। इस लेटर को सुनकर यह तो समझ आ गया होगा आपको कि यह लिखा किसके लिए गया है। नहीं आया? तो हम बता देते हैं। एमजीआर, तमिल फ़िल्मों के सुपरस्टार और Tamil Nadu के मुख्यमंत्री। पूरा नाम मरुधुर गोपालन रामचंद्रन। लेकिन लिखा किसने एमजीआर को यह लेटर? आखिर यह अम्मू है कौन? जानना तो ज़रूर चाहेंगे आप। और शायद अंदाज़ा भी लगा लिया होगा, क्योंकि लव स्टोरी फिर चाहे वो रियल लाइफ की हो या रियल लाइफ की, खबर सबको लग ही जाती है। और आज की हमारी लव स्टोरी तो रील और रियल दोनों की है, जहाँ पर्दे पर इनकी जोड़ी इतनी हिट थी कि चाहकर कोई इन्हें अलग नहीं कर सकता था। वहीं रियल लाइफ में कभी किसी ने इन्हें एक होने नहीं दिया। फिर बात चाहे सिचुएशन की हो या फिर कहें कि किस्मत की। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं Tamil Nadu की अदाकारा और छह बार मुख्यमंत्री रही Jayalalithaa जी की। जयराम Jayalalithaa, जिन्हें लोगों ने Amma नाम दिया। Jayalalithaa और एमजीआर का फिल्मी सफ़र जितना कमाल का था, पर्सनल लाइफ में अपने प्यार के लिए दोनों ने उतना ही स्ट्रगल किया। और पॉलिटिक्स में तो आपको और भी ध्यान रखना होता है कि कहीं कोई आप पर किसी ऐसी बात के लिए उंगली ना उठा दे जो आपके आपके परिवार और आपकी पार्टी के लिए कोई मुसीबत खड़ी कर दे। जया और एमजीआर का जब तक फिल्मी सफ़र रहा, तब तक उन्हें कोई प्रॉब्लम फेस नहीं करनी पड़ी। घंटों एक दूसरे के साथ रहते, शूटिंग्स करते, तब भी कई लोग बातें बनाते, लेकिन जया को इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता था और ना ही एमजीआर को। आप सोच रहे होंगे कि प्यार करने वालों को तो यह सब सहना ही पड़ता है, ये कौन सी नई बात है। लेकिन उनके बारे में लोग इसलिए भी बातें करते थे क्योंकि एमजीआर शादीशुदा थे और Jayalalithaa से उम्र में काफ़ी बड़े भी। लगभग 35 से 40 साल का डिफरेंस था दोनों के बीच। और एक शादीशुदा मर्द से रिलेशन के लिए Jayalalithaa को काफ़ी सुनना पड़ता था। सेट पे काफ़ी बातें होती थी, लेकिन उंगली कभी भी एमजीआर पर नहीं उठाई गई। लोगों की निगाहें उन्हें अलग ही नज़रों से देखती थी, लेकिन फिर भी जब भी कोई फ़िल्म साइन की जाती तो दोनों का नाम अपने आप सामने आ जाता। उस समय लोग इंतज़ार करते थे उनकी फ़िल्मों का, इसलिए उन दोनों को भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता था कि सेट पे लोग उनको लेके क्या सोचते हैं, क्योंकि जनता उन्हें बहुत सारा प्यार दे रही थी। दोनों ने एक साथ 28 हिट फ़िल्में दी थी। लेकिन ये सब कुछ इतना अच्छा था तो ऐसा क्या हुआ कि Jayalalithaa को एमजीआर को ऐसा लेटर लिखना पड़ा, वो भी तब जब वो बीमार थे। और आखिर क्यों नहीं उनसे मिलने दिया जा रहा था जया जी को? क्या पॉलिटिक्स में आकर उन दोनों का रिश्ता बदल चुका था या फिर किसी ने साजिश रची थी? जया जी ने अपना फिल्मी सफ़र छोड़कर पॉलिटिक्स क्यों ज्वाइन कर ली? क्या जनता ने उन्हें एक्सेप्ट किया या वहाँ भी इन दोनों के रिश्ते को लेकर कई सवाल उठाए?
किसी के लिए भी प्यार करना इतना मुश्किल क्यों होता है? या फिर यूँ कहें कि करना तो आसान होता है, निभाना मुश्किल पड़ जाता है। क्या था इन दोनों का रिश्ता? जानने के लिए सुनते रहिए Kuku FM originals love at politics, story of Jayalalithaa and MGR, only on Kuku FM, RJ Manish के साथ। सुने जो मन चाहे। एमजीआर और पार्टी। कहते हैं, इंसान अपने नाम से पहले अपने काम से बड़ा होता है और इसकी एक मिसाल बनी Jayalalithaa. आपको जानकर हैरानी होगी कि जिस Jayalalithaa ने Tamil Nadu की जनता के लिए इतने बड़े बड़े काम किए, वो कभी भी पॉलिटिक्स में आना ही नहीं चाहती थी। लेकिन अपने प्यार के हाथों मजबूर Jayalalithaa को भी पॉलिटिक्स ज्वाइन करनी ही पड़ी। उनके करीब रहे लोग बताते हैं कि जया जिस काम को अपने हाथ में लेती, उसे पूरा करने में अपनी जी जान लगा देती, फिर चाहे वो काम फिल्मों से जुड़ा हो या फिर पॉलिटिक्स। उन्होंने एक्ट्रेस और पॉलिटिशियन दोनों के ही किरदारों को बहुत ही ऑनेस्टी से निभाया। Jayalalithaa की पॉलिटिक्स में आने से पहले साउथ की पॉलिटिक्स काफी अलग थी। जया ने एमजीआर की पार्टी एआईएडीएमके को ज्वाइन किया था। एआईएडीएमके मतलब ऑल इंडिया अन्ना द्रविड़ मुनेत्र कज़गम, और उनके ऑपोजिशन में थी करुणानिधि जी की पार्टी डीएमके यानी द्रविड़ मुनेत्र कज़गम। लेकिन आपको जानकर बड़ी हैरानी होगी कि पहले एमजीआर और करुणानिधि जी डीएमके में ही थे और इस पार्टी के अध्यक्ष थे अन्नादुरई जी। दोनों की बहुत अच्छी दोस्ती थी और दोनों ही पार्टी के दो मजबूत पिलर थे। लेकिन कहते हैं ना, सत्ता की भूख जब अपने सबसे करीबी रिश्ते को नहीं छोड़ती, तो ये तो सत्ता के लिए हुई दोस्ती थी जिसे सत्ता ने ही तोड़ दी। और इसका सबसे मेन रीजन था अन्नादुरई जी की मौत, जिसने डीएमके पार्टी की नींव को पूरी तरह हिला दिया था। अन्ना के बाद पार्टी का चेहरा बने करुणानिधि, और एमजीआर को इसमें कोई दिक्कत नहीं थी क्योंकि वो खुद भी कभी भी पार्टी को रूल नहीं करना चाहते थे। वो पॉलिटिशियन से ज्यादा क्रांतिकारी बनने में भरोसा रखते थे। उनका खुद का बचपन भी बहुत ही गरीबी में बीता था, तो वो समझते थे कि गरीब होना क्या होता है, इसलिए वो ग्रास रूट लेवल पर ही लोगों के लिए काम करते थे और उनके इस बिहेवियर की वजह से वो जनता के और करीब आ गए। एक तो फिल्मों में काम करके वो वैसे भी लोगों का दिल जीत रहे थे, लेकिन इसके साथ ही साथ जब उन्होंने जनता की सेवा करनी शुरू कर दी तो वो उनके चहेते बन गए। डीएमके 1967 में काफी टाइम के बाद पूर्ण बहुमत से कांग्रेस को हराकर सत्ता में आई थी, लेकिन 3 फरवरी उन्नीस सौ उनहत्तर में अन्ना की मौत ने उस पार्टी की नींव हिला दी।
लेकिन पार्टी की ओर जनता का रुझान अभी भी सिर्फ़ इसीलिए बना रहा क्योंकि एमजीआर उस पार्टी में थे। जनता एमजीआर को ही उस पार्टी का चेहरा मानती थी और शायद इसीलिए करुणानिधि को यह बात रास नहीं आई और उन्होंने एमजीआर के साथ राजनीति का गंदा खेल खेलना शुरू कर दिया। लेकिन एमजीआर को इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता था। वो तो बस अपना काम करते रहना चाहते थे। लेकिन पानी सर के ऊपर उठ चुका था। शूटिंग के टाइम पे भी अक्सर जया एमजीआर को कहती कि जनता आपको प्यार करती है और आपके लिए ही वो इस पार्टी से जुड़ी हुई है। लेकिन एमजीआर उन्हें भी चुप करा देते। पर धीरे धीरे उन्हें भी बातें समझ आने लगी थी। करुणानिधि के उन्नीस सौ उनहत्तर में मुख्यमंत्री बन जाने के बाद जब करुणा पहली बार पब्लिक के सामने आए थे तो बहुत भीड़ इकट्ठी हुई थी, जिसे देखकर पार्टी के लोग काफ़ी खुश भी हुए थे। एमजीआर के माइक लेते ही चारों तरफ़ उनके नाम के नारे लगने लगे। एमजीआर ने अपने दोस्त करुणानिधि को इंट्रोड्यूस करवाया और फिर माइक उन्होंने करुणानिधि के हाथ में दे दिया। करुणानिधि अपनी बातें कहना चालू करते हैं। तभी कुछ पाँच से दस मिनट के बाद एमजीआर को शूटिंग से रिलेटेड काम के लिए उस रैली को बीच में ही छोड़कर जाना पड़ता है। और जैसे ही एमजीआर वहाँ से निकलते हैं, वैसे ही थोड़ी देर में सारी की सारी जनता भी उनके पीछे भागने लगती है। थोड़ी देर बाद मैदान का नज़ारा यह होता है कि करुणानिधि की स्पीच सुनने के लिए वहाँ गिने चुने लोग ही बचते हैं। और उस दिन करुणानिधि को इस बात का एहसास होता है कि एमजीआर उसके आगे की पॉलिटिकल करियर के लिए बहुत बड़ा कांटा साबित हो सकते हैं। इसी इंटरनल पॉलिटिक्स के चलते जनता के लिए काम करने वाली डीएमके अब सत्ता के लिए काम करने लगी। एमजीआर को पार्टी मीटिंग से दूर रखा जाने लगा। होने वाली रैलियों की भी इंफॉर्मेशन उन्हें नहीं दी जाती। तब उन्हें समझ में आने लगा था कि आखिर पार्टी में चल क्या रहा है। लेकिन फिर भी एमजीआर शांत रहे। सब कुछ सुलझाने के लिए वो करुणानिधि से एक मीटिंग करते हैं और पार्टी फंड्स के बारे में डिस्कशंस करते हैं, जिसको लेकर मीटिंग में ही दोनों में कहासुनी हो जाती है। एमजीआर उसके बाद भी चुप हो जाते हैं और खुद को एजुकेशन मिनिस्टर बनाने को कहते हैं। इस पर करुणानिधि कहते हैं कि आप मिनिस्ट्री संभालेंगे कैसे? इतनी सारी तो फ़िल्में साइन किए जा रहे हैं आप। आप फ़िल्में करेंगे या फिर मीटिंग्स? अगर आपको मिनिस्ट्री चाहिए तो आपको फ़िल्में छोड़नी पड़ेंगी और उसके साथ जया को भी। पॉलिटिक्स में ऐसे ही सब कुछ नहीं मिल सकता। Jayalalithaa और आपके लव अफेयर्स की खबरें तो डेली न्यूज़पेपर में छपने लगी हैं। मीटिंग के एक मेंबर ने तो मज़ाक उड़ाते हुए यह भी कहा कि अपना तीसरा हनीमून कब मनाने जा रहे हैं आप? उन सब के द्वारा कही गई इन बातों ने एमजीआर को अंदर तक हिलाकर रख दिया। और तब एमजीआर ने डीएमके को छोड़ने का फैसला ले लिया और खुद एक नई पार्टी बनाई एआईएडीएमके।
और यहीं से जहाँ एमजीआर के पॉलिटिकल करियर की एक नई शुरुआत होती है, वहीं जया के प्यार की अग्नि परीक्षा भी। एक बार सफ़र करते वक्त जया और एमजीआर आपस में बातें कर रहे होते हैं और तभी एमजीआर उन्हें पार्टी ज्वाइन करने के लिए कहते हैं। यह किस्सा एमजीआर के डीएम के छोड़ने से पहले का है। एमजीआर के इस इनविटेशन का मज़ाक उड़ाते हुए जया ने कहा था, वो कभी भी पॉलिटिशियन नहीं बनेंगी। एमजीआर ने पूछा भी कि आखिर क्यों? तुम इतनी समझदार हो, इतनी नॉलेज है तुम्हें, दिल से सोचती हो और सबसे बड़ी बात, सच के साथ खड़ी रहती हो। तुम्हारी यही बेबाकी देखना तुम्हें बहुत अच्छा नेता बनाएगी। नेता बनकर नहीं, जनता की सेवक बनकर काम करो। लेकिन जया ने एक बार और मना कर दिया और उन्होंने कहा कि पॉलिटिक्स बहुत कुछ देती है, पैसा, पावर, पहचान, पोजीशन, मगर बहुत कुछ ले भी लेती है और इसी लेन देन के चक्कर में इंसान बहुत दूर निकल जाता है, कभी खुद से तो कभी अपनों से। एक और सफ़र का किस्सा बताते हैं। जया और एमजीआर फिर से सफ़र कर रहे हैं एक साथ, लेकिन इस सफ़र में वो बात नहीं है जो पिछले सफ़र में थी। आज सिर्फ़ खामोशी थी, पर यह खामोशी सिर्फ़ और सिर्फ़ बाहर ही थी। मन के भीतर तो भूचाल चल रहा था। जया पहले की तरह एमजीआर से वैसे ही बातें कर रही है, पर जवाब में उसे सिर्फ़ कभी हाँ सुनाई देता तो कभी ना। सफ़र खत्म होता है और फिर एक बार वो वहीं खड़े थे जहाँ अक्सर वो मिला करते थे। जया कहती है कि उनके साथ जगह और वक्त नहीं देखना चाहिए जिन्हें आप चाहते हो, जो दिल में हो कह देना चाहिए। जया के ऐसा कहने पर एमजीआर कहते हैं, क्या तुम मुझे चाहती हो? जया बोली, मैं तो आपको अपना भगवान मानती हूँ। एमजीआर कहते हैं, पर भगवान कभी किसी एक का नहीं होता, वो सबका होता है। और वहाँ फिर एक लंबी खामोशी छा जाती है। जया के पूछने पर कि उसे कुछ समझ में नहीं आ रहा कि आप क्या कहना चाहते हैं, तो उस पर एमजीआर कहते हैं, जिसे जया शायद कभी सुनना नहीं चाहती थी। एमजीआर कहते हैं कि तुम्हारे फ्यूचर के लिए अच्छा होगा कि अब हम कभी ना मिलें, हमारा अलग होना ही अब बेहतर है। मेरी ज़िम्मेदारी अब अपनों से ज़्यादा जनता के लिए है, लेकिन उससे पहले मेरी ज़िम्मेदारी तुम हो और तुम्हारी सेफ्टी, तुम्हारी भलाई के लिए मुझे अब तुमसे अलग होना पड़ेगा। जया वहाँ शांत खड़ी सब सुन रही थी। उसे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था। जैसे ही एमजीआर जाने को होते हैं, जया मिन्नतें करने लगती है कि एमजीआर उन्हें ऐसे छोड़ कर ना जाए। लेकिन अब एमजीआर बहुत आगे निकल चुके थे और पीछे मुड़कर देखना उनके लिए पॉसिबल नहीं था।
ये दिन जया कभी भूल नहीं सकी। उन्होंने कभी नहीं सोचा था कि ऐसा कुछ होगा। उन्होंने तो एमजीआर से वो हक भी नहीं मांगा जिसकी उम्मीद एक प्रेमिका को होती है। एमजीआर उसके साथ हैं, इससे बढ़कर उसके लिए कुछ नहीं था। लेकिन अब वो अकेली खड़ी थी यहाँ। इस रास्ते को जिसे जया ने कभी अकेले तय नहीं किया था, अब उन्हें अकेले लौटना था। वो भी अपना सब कुछ एमजीआर के नाम करने के बाद। जो एमजीआर कहते उसे वो बिना सवाल किए मान जाती। सिर्फ़ एक एमजीआर ही तो थे जिनको जया ने कभी ना नहीं बोला था। आज भी उसने ना चाहते हुए हाँ ही किया था, ना नहीं बोल पाई। और तब भी उसने हाँ ही किया था जब वो पहली बार एमजीआर से मिली थी। बात साल 1965 की है। एमजीआर उससे मिलने उसके घर गए थे। उस छोटे से कमरे में भीड़ लग गई थी एमजीआर के आने से। लेकिन अम्मू कमरे से बाहर ही नहीं निकल रही थी। अब आप फिर से कहेंगे कि अम्मू कौन? बताएँगे भाई, सब बताएँगे, लेकिन Kuku F M originals love at politics, story of Jayalalithaa and MGR के अगले एपिसोड में कि अम्मू कौन है और क्यों एमजीआर जो इतनी बड़ी हस्ती थे उस छोटी सी जगह में गए। कैसा रहा जया और एमजीआर का प्यार भरा सफ़र? इन सारे सवालों के जवाब जानने के लिए सुनते रहिए Jayalalithaa और एमजीआर की कहानी। मुलाकात। Jayalalithaa सत्रह साल की थी जब वो पहली बार एमजीआर से मिली थी। इतने सारे लोग इकट्ठे हो गए थे कि पूछिए मत। उस एक कमरे के घर में इतने लोगों के बीच जब पहली बार एमजीआर और जया मिले तो मौसम भी कुछ अलग ही था। एमजीआर जया से कुछ देर के लिए अकेले मिलना चाहते थे, इसलिए जया की माँ और बाकी लोग बाहर चले जाते हैं। थोड़ी देर तक दोनों के बीच और कमरे में खामोशी छाई रहती है। फिर अचानक एमजीआर पूछते हैं, तुम बोल तो लेती हो ना? और उसका जया इतना लंबा जवाब देती है कि पूछिए मत। और जब वो चुप होती है तो देखती है कि एमजीआर उनकी पूरी बात बड़े ध्यान से सुन रहे थे और फिर एक बार वहाँ खामोशी छा जाती है। थोड़ी देर बाद दोनों हंसने लगते हैं। एमजीआर वहाँ जया को अपनी फ़िल्म में हीरोइन कास्ट करने के लिए गए थे। यह तो पहली बार था जब जया ने बिना किसी से कुछ सवाल जवाब किए हाँ कह दी थी और हाँ कहने का यह सिलसिला कभी रुका भी नहीं। जया ने एमजीआर को कभी ना नहीं बोला था, फिर वो बात चाहे जैसी भी हो। ये इन दोनों की पहली मुलाकात थी जिसमें दोनों ने एक दूसरे में वो देख लिया था जिसे किसी बाहर वाले का देख पाना मुश्किल था।
जया एमजीआर के साथ काम करने से पहले ही फिल्मी दुनिया में कदम रख चुकी थी। वो पंद्रह साल की थी जब वो पहली बार फ़िल्म के सेट पर गई थी। जया की माँ संध्या एक डांस आर्टिस्ट थी और फ़िल्मों में बहुत छोटे मोटे रोल किया करती थी। उनसे और उनके पापा की पेंशन जो आती थी, उसी से उनका घर चलता था। घर में जया की नानी, छोटा भाई और माँ थी। चार लोगों के परिवार के लिए उतने पैसे पूरे नहीं पड़ते थे। हालात तो ये होने लगे थे कि जया की माँ को घर के बर्तन भी बेचने पड़ रहे थे। लेकिन माँ किसी तरह जया की पढ़ाई के लिए पैसे जुटाती रही, ताकि उसकी पढ़ाई कंटिन्यू रह सके। जया शुरू से ही पढ़ने में बहुत तेज थी। मैथ्स और साइंस उसके फेवरेट सब्जेक्ट थे। उस वक्त लड़कियों की पढ़ाई सिर्फ़ नाम की ही होती थी, बस बड़े घर के बच्चे ही पढ़ने आते थे और उनको पढ़ाई भी इसलिए कराई जाती थी ताकि एक अच्छे से परिवार में उनकी शादी की जा सके। लेकिन जया का सपना हमेशा से ही ऊंचाई की बुलंदियों को छूना ही था। वो पढ़ाई इसलिए कर रही थी ताकि बड़ी होकर एक बहुत अच्छी लॉयर बन सके। जया के पापा भी एक लॉयर ही थे। लेकिन जब जया दो साल की थी तो उसके पापा की डेथ हो गई और पापा के बाद उसकी माँ बंगलौर चली आई। ससुराल वालों का बिहेवियर जया की माँ के लिए बदल चुका था। भाई भाभी का भी कोई सपोर्ट नहीं था। इसीलिए ज़िंदगी की गाड़ी को पटरी पर लाने के लिए वो अपनी माँ और बच्चों के साथ बेंगलौर चली आई। लेकिन चूँकि जया की माँ को कुछ खास आता नहीं था तो उन्होंने फ़िल्मों में छोटे मोटे रोल और डांसर का काम शुरू कर दिया। वो बहुत अच्छी डांसर थी। जया की माँ जया को लेकर हमेशा से ही स्ट्रिक्ट थी। वो तो जया की जिद की वजह से उसे पढ़ा रही थी, लेकिन साथ साथ में उसे डांस करने की भी प्रैक्टिस करवाती रहती थी। भरतनाट्यम, कुचिपुड़ी ऐसे ही कई डांस फॉर्म आते थे उन्हें, लेकिन ये सब कभी भी वो मन से नहीं करती थी। उनका तो बस एक ही एम था कि किसी तरह अपनी पढ़ाई पूरी करे और एक बहुत अच्छी लॉयर बने। पर यह सपना बहुत जल्द ही टूटने वाला था। टेंथ स्टैंडर्ड के एग्ज़ाम हुए थे और उन्होंने पूरे स्कूल, पूरे स्टेट में टॉप किया था। वो इतनी खुश थी कि घर पहुंचकर वो ये बात सबसे पहले अपनी माँ को बताना चाहती थी। सुबह से शाम हो गई और शाम से रात, लेकिन वो घर नहीं आई। जया बेसब्री से माँ का इंतज़ार कर रही थी, लेकिन दूसरा दिन भी बीत गया, पर वो नहीं आई। दूसरे दिन की रात जब वो आती है तो जया की नानी माँ को बताती है कि जया दो दिन से कुछ खा पी नहीं रही, सिर्फ़ तेरा इंतज़ार कर रही है, वो तुझे कुछ बताना चाहती है। जया की माँ जया के पास जाती है, वो अपना रिज़ल्ट कार्ड लेके सो रही थी। रिपोर्ट कार्ड देखते ही वो रोने लगती है और खुश भी होती है। सुबह होती है और जया देखती है कि उसकी माँ रेडी है और जया को भी रेडी होने को बोलती है। वो दोनों बाहर जाते हैं जया की फेवरेट प्लेस पर। जया बताती है कि स्टेट में टॉप करने की वजह से उसे स्कॉलरशिप मिली है, जिसकी वजह से उसके आगे की पढ़ाई में कोई दिक्कत नहीं आएगी और कल उसे अवार्ड मिलने वाला है। जया ये सब बताते हुए बहुत खुश है क्योंकि अब बहुत जल्द उसका सपना पूरा होने वाला है। लेकिन तब उसकी माँ कहती है कि वो आगे अपनी पढ़ाई कंटिन्यू नहीं कर सकती।
जिसे सुनकर उसके होश उड़ जाते हैं। उसकी माँ कहती है कि घर चलाना अब मुश्किल हो रहा है। उसके और उसके भाई में से किसी एक की पढ़ाई ही कंटिन्यू रख पाएँगी वो। अब वो बड़ी हो गई और काम करने लायक पढ़ाई उसने कर ली है। तो अब से वो भी घर के खर्च में हाथ बटाएगी। वो कहती हैं कि अब इस घर को संभालना मेरे बस में नहीं है, मैं थक चुकी हूँ। इतना कहकर वो चुप हो जाती है और जया घर चलने के लिए कहती है। अगली सुबह जिस दिन जया को अवार्ड मिलने वाला था, वो और उसकी माँ रेडी हो रहे थे। वहाँ स्कूल में अवार्ड फ़ंक्शन की तैयारी हो रही थी। यहाँ दोनों घर से निकलते हैं। अवार्ड फ़ंक्शन के लिए सब आ चुके हैं। अभी तक जया नहीं आई जिसके लिए वो फ़ंक्शन रखा गया था। आज पहली बार था जब जया स्कूल टाइम पर नहीं पहुँची। दूसरों को देर से आने के लिए पनिशमेंट देने वाली जया आज खुद स्कूल आने में इतना लेट कर रही थी। यहाँ जया की माँ बार बार उसे डांट लगा रही थी कि ऐसे दिन भी क्या कोई लेट होता है? कब से रेडी होने को बोल रही हूँ मैं? तुम कभी मेरी किसी भी बात को सीरियसली क्यों नहीं लेती? कितना इंपॉर्टेंट दिन है यह तुम्हारे और हमारे लिए। और वो चलती चलती पहुँचने की कोशिश करती है। जया भी चुप है। दोनों डेस्टिनेशन पर पहुँच जाते हैं और अंदर, जहाँ सब बेसब्री से जया का इंतज़ार कर रहे थे, जया पहुँचती है, सब उसकी तरफ़ देख रहे हैं और तभी अचानक कहीं पीछे से आवाज़ आती है। Lights, camera, action! जया एक ऑडिशन के लिए सेट पर आई है। जी हाँ, जया रेडी तो हुई है, लेकिन स्कूल ड्रेस में नहीं है। वो पहुँच तो गई, लेकिन यह जया का स्कूल नहीं था। उसकी माँ ने पहले ही उसके फ़ोटो किसी डायरेक्टर को दिखा दी थी, जिसने इन्हें सेलेक्ट कर लिया था। आज बहुत बड़ा दिन था जया के लिए। आज जहाँ एक तरफ़ उसके स्टेट टॉप करने के लिए उसे अवार्ड मिलने वाला था, वहीं दूसरी तरफ़ उसका सिलेक्शन इस फ़िल्म के लिए हो गया था, जिसमें वो एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाली थी। अपनी ज़िंदगी में वो नया पन्ना जोड़ने जा रही थी, जिसके लिए वो कभी तैयार नहीं थी। लेकिन कहते हैं ना, हम जो चाहें वो वैसा ही हो, ये ज़रूरी तो नहीं। कई बार किस्मत हमें वहाँ ले जाती है जहाँ हम जाना ही नहीं चाहते। परिवार के लिए जया को अपनी पढ़ाई बीच में ही छोड़नी पड़ी। वैसे ऐसा नहीं था कि उसने काम के बाद दोबारा ट्राई नहीं किया। एक मूवी करने के बाद जब थोड़ी घर की हालत ठीक हुई तो एक साल के गैप के बाद उसने फिर से स्कूल ज्वाइन करने की ठानी, लेकिन उसे एडमिशन नहीं मिला, जिसकी वजह थी उसका इंडस्ट्री में काम करना। उस समय इस इंडस्ट्री में काम करने वालों को बहुत गलत निगाह से देखा जाता था, वो भी एक लड़की को। उसने दो तीन बार कोशिश की, लेकिन अब उसका पढ़ाई करने का सपना पूरी तरह से टूट चुका था। और फिर इस इंडस्ट्री को अपनी किस्मत मानकर जया ने यहाँ अपने जलवे बिखेरने शुरू कर दिए।
लेकिन अपनी पढ़ाई पूरी ना कर पाने की टीस हमेशा उसके दिल में रही। वैसे उसका पढ़ा लिखा होना सेट पे भी उसके लिए प्रॉब्लम्स क्रिएट कर रहा था। लोग उससे बात करना पसंद नहीं करते थे। कोस्टार्स को लगता था कि उसमें एटीट्यूड है। वो सेट पे भी हमेशा किताबें पढ़ती रहती थी। एक बार जो स्क्रिप्ट उसने पढ़ ली, उसे दोबारा पढ़ने की उसे ज़रूरत नहीं होती थी। लेकिन यह सब उनके लिए उतना आसान नहीं था। सेट पर पहला दिन उनके लिए बहुत ही मुश्किलों से भरा हुआ था और अपने बर्ताव के कारण आगे आने वाले दिन भी उनके मुश्किलों से भरे हुए थे। कैसा था सेट पे उनका पहला दिन? और किस तरह इंडस्ट्री में काम न करने की इच्छा रखने वाली वो लड़की उस टाइम की सबसे बड़ी अदाकारा बन गई। कैसे उसने हिट पे हिट दे दी? कैसा था उसका फिल्मी सफ़र और कैसा था एमजीआर के साथ उसके प्यार का सफ़र? बताएँगे आपको Kuku FM originals love at politics, story of Jayalalithaa and MGR के अगले एपिसोड में। सुनते रहिए कुकू एफएम, सुने जो मन चाहे। जया से अम्मू बनना किसी के लिए भी उसके काम का पहला दिन बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि वो दिन डिसाइड करता है कि आप आगे आने वाले दिनों में कैसा परफॉर्म करेंगे और क्या आप वहाँ टिक पाएँगे कि नहीं। आप में अपने काम के लिए लगन होती ही है, जो उस एक दिन में आपके साथ होती है और आपको करेज देती है ताकि उन अनजान लोगों के बीच आप अपनी एक पहचान बना सकें। लेकिन यहाँ तो जया के साथ उल्टा ही हुआ था। वो पढ़ना चाहती थी, जो वो कर ना सकी, और अपने परिवार के लिए उन्होंने फ़िल्मों में काम शुरू कर दिया। क्योंकि ये लाइन जया की फेवरेट नहीं थी तो उन्हें बहुत दिक्कत हो रही थी, लेकिन उन्हें नॉलेज बहुत था। स्क्रिप्ट याद कर लेना, परफॉर्म करना, डांस सब में आगे थी। लेकिन जैसे कैमरा और लाइट्स ऑन होती, वो पूरी तरह से ब्लैंक हो जाती थी। एक सीन को करने में काफ़ी दिन बीत जाते थे, जिसकी वजह से सेट पे काम करने वाले लोगों को भी दिक्कत होने लगी थी। दिन में अट्ठारह घंटे काम करना पड़ता था। कभी कभी तो खाने का समय भी नहीं मिलता था। उम्र में तो जया बहुत छोटी थी, लेकिन अपने दिमाग और काम की वजह से वो बहुत जल्दी ही बड़ी हो गई। उनके पहले शूट के डायरेक्टर उनके मेंटोर बन गए थे। जब जया को शूट करने में दिक्कतें हो रही थी तो उन्होंने एक दिन का ऑफ़ लिया और जया को अपने साथ वॉक पे ले गए। वहाँ उन्होंने जया से पूछा कि आखिर क्या वजह है जो तुम परफॉर्म नहीं कर पा रही? तो जया ने उन्हें पूरी बात बताई और तब उन्होंने जो कहा, जया उसे कभी भूल नहीं पाई। उन्होंने जया को कहा कि तुम इसे कोई काम या फ़िल्म का शूट मत समझो, तुम इसे अपने मैथ की क्लास समझो जिसमें एक इक्वेशन है जिसे तुम्हें सॉल्व करना है, और क्योंकि अभी ये काम तुम्हारी मजबूरी है तो तब तक के लिए तुम इसमें अपना हंड्रेड परसेंट दो, ताकि इस मूवी से जो पैसे मिले उससे तुम अपनी आगे की पढ़ाई कंटिन्यू कर सको। इससे तुम्हारे फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स भी सॉल्व हो जाएँगे और आगे पढ़ने का सपना भी पूरा हो सकेगा। आपको जया जी की मूवी वेनिरा अदाई में झरने के नीचे डांस करने वाला उनका वो सीन तो याद होगा ही।
ये बात तभी की है। उन्होंने उस सीन की शूटिंग के लिए करीबन चार से पाँच दिन लगाए थे, लेकिन वो उनसे हो ही नहीं पा रहा था। लेकिन डायरेक्टर की कही उस बात ने उनमें इतना जोश भर दिया था कि शूट स्टार्ट होने से पहले ही वो लोकेशन पर पहुंचकर उसकी प्रैक्टिस करने लगी और इतने दिन से लगातार पानी में भीगने की वजह से उन्हें फीवर भी हो गया था। लेकिन उन्होंने उस दिन उस गाने का शूट फ़र्स्ट शॉट में ही ओके कर दिया। रीटेक की ज़रूरत ही नहीं पड़ी और उसके बाद सेट पर भी लोग उन्हें काफ़ी पसंद करने लगे। जहाँ पहले कुछ दिन वो सबको अकड़ और ईगो वाली लग रही थी, जो सिर्फ़ अपने में ही रहती थी।
होमी भाभा संक्षिप्त जीवनी।
अब सेट पर वो सबकी फेवरेट बन चुकी थी। सब उन्हें बच्चे की तरह प्यार करते थे। वो तो सेट के वर्कर्स की फैमिली को फ्री टाइम में पढ़ाती भी थी। जहाँ जया को इस लाइन की एबीसीडी भी नहीं आती थी, अब वो डायरेक्टर्स को सजेशंस दिया करती थी और उनके पॉइंटर्स इतने कमाल के होते थे कि वो सबको पसंद भी आ जाते थे। और धीरे धीरे उन्होंने उस दुनिया में कम समय में वो जगह बना ली, जिसे बनाने में लोग सालों लगा लेते हैं। हाँ उन्हें बहुत बुरा लगा था जब वो दोबारा एडमिशन के लिए स्कूल गई थी, लेकिन उनका दाखिला नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि वो फ़िल्मों में काम करती थी। लेकिन इस बार वो टूटी नहीं और इसी को अपनी किस्मत मानकर उन्होंने इसे अपनी ज़िंदगी बना लिया। और जिस इंडस्ट्री में काम करते हुए उन्हें सिर्फ़ दो साल हुए थे, सत्रह साल की उम्र में एमजीआर खुद उन्हें अपनी फ़िल्म की शूटिंग के लिए कास्ट करने आए थे, वो भी अपने ऑपोजिट, उस फ़िल्म की हीरोइन के रूप में। क्या आपको पता है कि जया जी एमजीआर की बचपन से ही फ़ैन रही थी। उन्हें एमजीआर की ज़्यादातर मूवी के सारे डायलॉग्स याद थे, इसलिए उनके साथ काम करने में वो बहुत हिचकिचा भी रही थी, क्योंकि एमजीआर पर उनका दिल बचपन में ही आ गया था। उन्हें फिल्मी दुनिया का कोई शौक नहीं था, पढ़ाई के अलावा कुछ सूझता नहीं था, लेकिन एमजीआर की मूवी तो वो कभी बचपन में भी नहीं छोड़ती थी। एमजीआर और जया की उम्र के बीच काफ़ी लंबा गैप था, लेकिन एमजीआर उस टाइम के सुपरस्टार थे तो हर कोई हीरोइन उनके साथ काम करना भी चाहती थी और उनके पास रहना भी चाहती थी। लेकिन एमजीआर ने चुना जया को। एमजीआर के साथ जया का शूट का पहला दिन है और फैंस की भीड़ हज़ारों में है। उस टाइम पे मीडिया की पब्लिसिटी उस लेवल पे नहीं होती थी जैसे आज होती है, इसलिए जैसे ही किसी को पता चलता कि कोई सुपरस्टार आने वाला है तो उसका क्रेज अलग ही होता था। लाल रस्सी के उस पार की भीड़ को देखकर जया सोचती भी है कि अगर आज मैं इस फ़िल्म की हीरोइन नहीं होती तो मैं भी उस भीड़ का हिस्सा होती, लेकिन आज मैं इस पार हूँ और एमजीआर के साथ है और उसे समझ आ जाता है कि अब उसे खुद ही कुछ करना होगा। ऐसे ही वो किसी के भरोसे नहीं बैठ सकती है। लेकिन किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। अम्मू पर फिर से एक बड़ा पहाड़ टूटने वाला था। है और उसे समझ आ जाता है कि अब उसे खुद ही कुछ करना होगा। ऐसे ही वो किसी के भरोसे नहीं बैठ सकती है। लेकिन किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। अम्मू पर फिर से एक बड़ा पहाड़ टूटने वाला था।
वो घर पहुँचती है और अपनी माँ के कंधे पर सर रखकर खूब रोती है। अम्मू की माँ को इस इंडस्ट्री का काफ़ी एक्सपीरियंस था और शायद इसीलिए वो अम्मू को हमेशा समझाती भी रहती थी कि समझदारी से काम ले और किसी भी चीज़ में कोई जल्दबाजी ना करे। लेकिन अपनी माँ को अपना दुश्मन मानने वाली अम्मू को यह समझ में आ गया था कि उसकी माँ उसे किस दर्द से बचाने की कोशिश कर रही थी। अम्मू ने पूरी तरह अपने आप को कमरे में बंद कर लिया था। समय का कुछ होश नहीं रहता था। पूरा दिन सिर्फ़ उदास और रोती रहती थी और फ़ोन के बगल में बैठकर एमजीआर के फ़ोन आने का इंतज़ार करती रहती थी। लेकिन एमजीआर अपनी नई पार्टी के कामों में इस कदर उलझे हुए थे कि उन्हें पता ही नहीं चल रहा था कि उनकी अपनी अम्मू अब किस हालत में है। वहाँ अम्मू की माँ की तबीयत दिन ब दिन खराब होने लगी। एक्चुअली उनकी तबीयत खराब तो पहले से ही थी, लेकिन इसकी खबर अम्मू को बिल्कुल नहीं थी, क्योंकि तब उनकी दुनिया कुछ और थी। अम्मू धीरे धीरे ठीक होने लगी और अपनी माँ के साथ उनके रिश्ते भी। अम्मू ने पहली बार महसूस किया था कि उसकी माँ उसे सच में कितना प्यार करती थी। शायद इसी प्यार और फ़िक्र की तलाश में वो एमजीआर की ओर खींची चली गई थी, जिस प्यार की उम्मीद उसे अपनी माँ से थी। कई लोगों का कहना है कि अम्मू का हर बात को सही और गलत के तराजू पर रखकर तौलने की वो आदत, बस उसी की वजह से वो हर रिश्ते से दूर हो जाती थी। उनका कहना था कि जो जैसा है वैसा ही होना चाहिए और वो सबको देखती भी इसी नज़रिए से थी। उन्हें बहुत दिक्कत होती थी लोगों को पहचानने में, इसलिए अपने रिश्तों में भी उन्होंने इस उतार चढ़ाव को बहुत झेला। खैर, अम्मू की अपनी माँ से नजदीकियाँ इन दिनों में काफ़ी बढ़ गई थी। लेकिन जैसा कि आपको बता चुके हैं कि उनके जीवन में एक नया मोड़ और एक नया तूफ़ान आने वाला था और उस तूफ़ान ने उनसे फिर से उनके सबसे करीबी रिश्ते को छीन लिया। अम्मू की माँ की मौत हो जाती है और अब अम्मू के पास उसका अपना कहने वाला कोई नहीं था। एक भाई था, लेकिन वो भी शायद ड्रग्स और नशे के चक्कर में पड़ चुका था, जिसकी वजह से उसे रिहेबिलिटेशन सेंटर में एडमिट कर दिया गया था और वहाँ से वापस आने के बाद वो अपने गाँव वापस लौट गया। अम्मू को उम्मीद थी कि अम्मू की माँ की मौत की खबर सुनकर एमजीआर उनसे मिलने ज़रूर आएँगे, लेकिन वो नहीं आए। और हाँ, उन्होंने अपना एक आदमी ज़रूर भेजा था, लेकिन वो खुद नहीं आ सके और इस बात ने अम्मू के दिल को चकनाचूर कर दिया था। अम्मू पूरी तरह टूट चुकी थी। लेकिन हाँ, इस बीच में एमजीआर ने बार बार उन्हें पार्टी ज्वाइन करने के लिए संदेशा ज़रूर भेजा था। अम्मू ये सब छोड़ के बहुत दूर जाना चाहती थी। अम्मू का फाइनेंस और उसकी मूवी की शूटिंग से रिलेटेड सारे काम उसकी मां ही करती थी, लेकिन अब उसे ये सब खुद अकेले करना पड़ रहा था। वो धीरे धीरे कमज़ोर पड़ने लगी थी। इसी बीच किसी शूटिंग के काम से उन्हें कहीं बाहर जाना पड़ता है। वो अपनी फ़्लाइट की सीट पर बैठ के बाहर की ओर देख रही होती है कि अचानक उनके बगल में कोई आकर बैठ जाता है। वो पलट कर देखती है तो बगल वाली सीट पर एमजीआर बैठे थे।
अम्मू की मां की डेथ के बाद यह पहली बार था जब वो अम्मू से मिलने आए थे, वो भी छिप छिपा कर। अम्मू कुछ देर तो वहाँ बैठ के उनको देखती रहती है और बोलती है, शायद आपको सुनने में बुरा लगे, लेकिन जो इंसान मेरी मां के मरने पर मुझसे मिलने नहीं आ सकता, मैं उससे ऐसे नहीं मिल सकती। हिम्मत है तो सबके सामने एक अधिकार से मुझसे मिली है, वरना हमारा सफर यहीं तक था। और वो उन्हें वहाँ से जाने को कह दिए। एमजीआर कुछ कहना चाह रहे थे, लेकिन उन्हें भी समझ में आ चुका था कि सिचुएशन वैसी नहीं रही जैसे पहले हुआ करती थी। अब उन दोनों के बीच में वो दूरियाँ आ चुकी थी जिसके फासले अब चाहकर भी कम नहीं हो सकते थे। कहते हैं समय के साथ सारे घाव भर जाते हैं, लेकिन कुछ घाव ऐसे होते हैं जो नासूर की तरह बस चुभते रहते हैं, और अगर आपने उन्हें निकालने की कोशिश की तो सबसे ज्यादा तकलीफ भी आपको ही होगी। यहाँ एमजीआर अपनी पार्टी को मजबूत बनाने में लगे हुए थे, जिसके चलते अम्मू की यादें उन्हें उतनी तकलीफ नहीं दे रही थी। लेकिन अम्मू के लिए सब उतना ही मुश्किल हो रहा था। उसे हर रोज वही बातें यादें बनकर परेशान करती रहती। लेकिन फिर एक दिन वो डिसाइड करती है कि वो अपनी जिंदगी ऐसे ही रोते बिलखते नहीं गुजार सकती। उनके साथ जो हुआ उसमें उनकी कोई गलती नहीं थी, तो सजा भी वो नहीं भुगतेगी। और फिर से वो काम की तलाश करने लगती है। तभी उन्हें एक नए डायरेक्टर की ओर से कॉल आता है कि एक फिल्म है जिसमें वो लीड रोल पर है, लेकिन फिल्म का बजट बहुत कम है, बहुत कम चांसेस हैं कि फिल्म रिलीज ही हो, तो किसी भी ब्लॉकबस्टर की भी उम्मीद ना करे। सुना है कुछ नहीं से तो कुछ तो बेहतर ही है, क्योंकि अम्मू बहुत दिनों से कुछ नहीं कर रही थी, तो उन्हें लगा कि उन्हें यह फिल्म कर लेनी चाहिए। वैसे भी उन्हें घर चलाने के लिए पैसों की जरूरत तो थी ही। अरे हाँ, इन सब में आपको ये बताना तो भूल ही गए कि क्योंकि अब उनकी मां नहीं थी तो उन्हें पता ही नहीं था कि घर कैसे चलाना है। जब तक पैसे थे तो कोई दिक्कत नहीं थी, लेकिन जैसे ही पैसे कम होने लगे तो घर का खर्चा चलना भी मुश्किल हो गया था। अच्छा, उनकी सिचुएशन उनकी मां के जिंदा रहते ही चालू हो गई थी, बस उनको इस सब की कोई खबर नहीं थी, और मां के जाने के बाद सिचुएशन और खराब हो गई, इसलिए घर के नौकरों को भी निकालना पड़ गया। लेकिन दो लोग थे जिन्होंने उनका साथ कभी नहीं छोड़ा। उनमें से एक थी उनकी खाना बनाने वाली और साथ ही घर का ध्यान रखने वाली Amma, और दूसरे थे उनके ड्राइवर जो उनकी मां के गाँव के थे। वो हमेशा अम्मू के साथ रहते थे, घर बाहर, शूट पर, हर जगह। और इसीलिए अम्मू को जितना अच्छे से वो जानते थे उतना अच्छे से उन्हें कोई नहीं जानता था। उनका नाम था माधवन। अम्मू भी उन्हें बड़ा सम्मान देती थी और माधवन भी उन्हें बड़ी अच्छे से चीजों की सही परख करना समझाते थे।
आपको पता है, इन दोनों ने सैलरी न मिलने पर भी अम्मू को कभी नहीं छोड़ा और अम्मू को इस बात की कोई खबर भी नहीं थी। तो धीरे धीरे जब उनकी तबीयत में थोड़े बहुत सुधार आने लगा, तब उन्हें सच्चाई का पता चला। इसलिए अम्मू ने बिना कुछ सोचे समझे उस मूवी के ऑफ़र को एक्सेप्ट कर लिया। और उस मूवी के सेट पर पहुँचते ही उनकी मुलाकात होती है शोभन बाबू से। शोभन बाबू जो इस मूवी के डायरेक्टर भी थे और राइटर भी, वो भी कोई ऐसी चमक धमक टाइप की मूवी नहीं थी। उसका कॉन्सेप्ट थोड़ा डिफरेंट था, इसलिए कोई बड़ा प्रोड्यूसर उन्हें फंड भी नहीं कर रहा था। इसलिए इस मूवी में ज़्यादातर नए लोग ही थे। फ़िल्म की शूटिंग चालू होती है और बहुत सारी मुश्किलों और तकलीफों से गुजरने के बाद शूटिंग पूरी हो जाती है। अम्मू सेट पर हमेशा की तरह इस बार भी सबके लिए अट्रैक्शन का पॉइंट बनी रही और इसी के चलते कब शोभन बाबू भी उनकी ओर खींचे चले गए उन्हें पता ही नहीं चला। लेकिन इस बार अम्मू बहुत केयरफुल थी। उनका पूरा ध्यान सिर्फ़ और सिर्फ़ अपने काम की तरफ़ था। लेकिन उन्हें इस बात का पता भी चल चुका था कि शोभन बाबू उनमें दिलचस्पी लेने लगे। क्योंकि अम्मू के करेक्शन हमेशा से लाजवाब रहे हैं तो इस फ़िल्म में भी उनके सजेशंस ने उन्हें बहुत हेल्प की थी। और शूटिंग के बाद शोभन बाबू के कहने पर उन्होंने एडिटिंग में भी हेल्प की थी। फ़िल्म रिलीज़ होती है और हिट भी होती है। इसका बहुत सारा क्रेडिट अम्मू को भी जाता था। पूरी टीम मिलकर अम्मू को थैंक्स भी कहती है और उसी पार्टी में शोभन बाबू उनसे अपने दिल का हाल भी बयान कर देते हैं। तो क्या अम्मू शोभन बाबू को हाँ बोल देगी? क्या शोभन बाबू सच में अम्मू से प्यार करते हैं या कोई छलावा है ये? क्या अम्मू इस बार फिर से कमज़ोर पड़ जाएगी? जानने के लिए सुनते रहिए Kuku FM originals love at politics story of Jayalalithaa and MGR only on Kuku FM. सुने जो मन चाहे। अम्मू और शोभन बाबू। शोभन बाबू ने तो अपने प्यार का इजहार कर दिया था, लेकिन अम्मू शायद उसको कभी स्वीकार नहीं कर पाई। लेकिन कई लोगों का मानना है कि अम्मू ने शोभन बाबू को अपनी ओर खींचा था। वो जानबूझकर उन्हें अट्रैक्ट करती थी ताकि शोभन बाबू को उनसे प्यार हो जाए और वो एमजीआर को जेलस फील करवा सके। अच्छा, माधवन ने उन्हें ऐसा करने से रोका भी था, लेकिन उन्होंने कहा था कि अब वो किसी बंधन में नहीं है, जब एमजीआर को ही मेरी कोई फ़िक्र नहीं है तो मैं क्यों करूँ, और मुझे भी तो घर चलाने के लिए कुछ करना ही है, तो मुझे जो करना पड़ेगा मैं वो करूँगी। अब आप इसे अम्मू की ईगो समझे या उनके टूटे हुए दिल की वो आवाज़ जिसने उन्हें पूरी तरह से बिखेर के रख दिया था और वो उस टूटी हुई अम्मू को समेटने की कोशिश कर रही थी, जिसमें उसने शोभन बाबू के हाथ को थामा।
खैर, अम्मू और शोभन बाबू ने अपने रिश्ते की शुरुआत दोस्ती से की थी, लेकिन वो दोस्ती कब प्यार में बदल गई उन्हें पता ही नहीं चला। और फिर क्या थी, खबरें फिर से छपने लगी, जिसमें एक तरफ तो एमजीआर के पार्टी की हेडलाइंस होती थी और दूसरी तरफ अम्मू और शोभन बाबू के प्यार के किस्से। दोनों का रिश्ता काफी समय तक चला और फिर एक दिन अम्मू शोभन से शादी करने की बात करती है। वैसे इनका रिश्ता बराबरी का था, जहां एमजीआर अम्मू को सेफ फील करवाते थे, वहीं शोभन बाबू अम्मू को आजाद। शोभन बाबू और अम्मू का एज डिफरेंस भी ज्यादा नहीं था, इसलिए अम्मू और शोभन एक साथ एक दूसरे को पूरा करते थे। शोभन के साथ अम्मू एमजीआर को पूरी तरह से भूल चुकी थी और फिर से एक बार वो अपनी लाइफ को खुलकर जीने लगी थी। एक समय तो ऐसा भी था कि अम्मू और शोभन बाबू एक ही घर में रहते थे। एक तरीके से आप कह सकते हैं कि लिव इन रिलेशनशिप में रह रहे थे। दुनिया को भले ही मंजूर ना हो, लेकिन अम्मू को कब दुनिया की फिक्र हुई थी। अम्मू ने कभी भी किचन की शक्ल नहीं देखी थी, लेकिन शोभन बाबू ने उन्हें सेल्फ सफिशिएंट और सेल्फ इंडिपेंडेंट भी बना दिया और इसकी शुरुआत उन्होंने खाना बनाने से की। और आप मानेंगे नहीं, लेकिन कुछ ही समय में अम्मू ने बहुत अच्छा खाना बनाना सीख लिया। फिर शोभन बाबू ने उनसे कहा कि वो इतनी पढ़ी लिखी हैं तो उन्हें अपना फाइनेंस खुद संभालना आना चाहिए, इसके लिए उन्हें किसी पर भी डिपेंडेंट नहीं होना चाहिए। फिर क्या था, अम्मू ने अपना लेखा जोखा भी खुद देखना चालू कर दिया और जब वो अपने पैसों का हिसाब किताब खुद रखने लगी तो उन्हें पता चला कि उनकी मां के ना होने का फायदा बहुत लोगों ने उठाया है। कुछ लोगों ने उनसे उधार लिया था जिसे उन्होंने अभी तक वापस भी नहीं किया, और कुछ लोगों ने तो उनकी फिल्मों की पूरी पेमेंट भी नहीं की थी। अम्मू को अपना यह वर्जन बहुत अच्छा लग रहा था, मगर खुशियां उसके पास ज्यादा दिनों तक कहां टिकती थीं। मनहूसियत ने फिर उसके दरवाजे पर दस्तक दे दी। अम्मू लाल जोड़े में थी और वो मंदिर जाने के लिए पूरी तरह से तैयार थी। माधवन गाड़ी निकालता है। अम्मू उसकी बचपन की सहेली और माधवन मंदिर पहुंचते हैं। कोई भी देख के समझ सकता था कि यहां शादी होने वाली थी। सब आ चुके हैं, पूरी तैयारी भी हो चुकी है। लाल जोड़े में अम्मू बहुत सुंदर लग रही है, लेकिन शोभन कहां है? सब लोग उसका इंतजार कर रहे हैं, लेकिन वो अभी तक आया क्यों नहीं? शुभ मुहूर्त का समय निकल जाता है, लेकिन शोभन अभी तक नहीं आया। सुबह से शाम हो गई, लेकिन अम्मू अब भी शोभन का इंतजार ही कर रही थी, लेकिन वो नहीं आया। और अब उसे विश्वास हो गया था कि वो अब कभी नहीं आएगा। शोभन ने भी अपना किया हुआ वादा अम्मू से तोड़ दिया था और एक बार फिर अम्मू का दिल टूट जाता है। अम्मू को ऐसा लग रहा था कि मानो उसके पुराने फल बाकी थे जो उसे इस जन्म में भुगतने पड़ रहे थे, क्योंकि उसकी समझ में तो उसने इस जन्म में अभी तक कभी भी किसी के साथ इतना बुरा तो कुछ भी नहीं किया था।
फिर उसी के साथ ये सब क्यों? सबसे पहले पिता का साथ छूटा। शराब और फिजूल खर्ची में उन्होंने अपने साथ साथ माँ और मेरा दोनों का जीवन बर्बाद कर दिया। पढ़ाई करके एक वकील बनना उसके जीवन का सपना बन चुका था, लेकिन हालातों की वजह से वो भी पूरा ना हो पाया। और ना चाहते हुए भी उसे फ़िल्मों में एक्टिंग करनी पड़ी। जब पहली बार उसे प्यार हुआ तो वो भी ऐसे शख्स से जो उसे जीवन में कभी वो स्थान नहीं दे सकता था, जिसके सपने वो चाहते और ना चाहते हुए भी उसे दिखा रहा था। और जब वो अपनी माँ के करीब आ ही रही थी, उन दोनों का रिश्ता खूबसूरत बन ही रहा था तो किस्मत ने उसकी माँ को भी छीन लिया और अब शोभन ने भी उसे धोखा दे दिया। उसे लगने लगा था कि उसे खुश रहने की जैसे सजा मिलती है। वो जब जब अपनी लाइफ में किसी के करीब पहुँचती है, तब तब उसे उससे दूर होना पड़ता है। और उस दिन अम्मू ने डिसाइड किया कि अब वो अपने जीवन में प्यार को कोई जगह नहीं देगी। अब उसे कुछ नहीं चाहिए था, क्योंकि उसे लगने लगा था कि उसके पास जो कुछ भी आएगा, वो उससे कभी ना कभी दूर हो जाएगा। कुछ दिनों बाद अम्मू को पता चलता है कि शोभन पहले से शादीशुदा था और उसका एक बच्चा भी था। इसलिए उसने अम्मू से शादी नहीं की। वो बस उसका फ़ायदा उठा रहा था। अब कौन किसका फ़ायदा उठा रहा था इसकी नापतोल तो हम नहीं कर सकते, लेकिन इतना ज़रूर था कि इन सब में सबसे ज़्यादा तकलीफ़ अगर किसी को हो रही थी तो वो अम्मू थी। खैर, अब अम्मू को अकेले रहने की आदत पड़ चुकी थी। धीरे धीरे कई साल बीत जाते हैं। हाँ, इन सब में एक बात कभी नहीं बदली, और वो थी अम्मू का न्यूज़पेपर पढ़ना। अब आप सोचेंगे कि मैंने अचानक ये बात क्यों बोली? असल में अम्मू एमजीआर के पेपर कटिंग्स रखती थी। अम्मू की नज़र में भले ही एमजीआर ने उसके साथ गलत किया हो, लेकिन जनता के लिए एमजीआर अब सच के भगवान बन चुके थे। अम्मू छोटे बड़े शोज़ किया करती थी और एक बार उन्हें किसी गवर्नमेंट फ़ंक्शन में एज अ डांसर बुलाया गया था। उस प्रोग्राम में एमजीआर भी आने वाले थे। वैसे आपको जानकर हैरानी नहीं होगी, लेकिन इस प्रोग्राम के लिए एमजीआर ने खुद उन्हें चुना था, क्योंकि उससे पब्लिसिटी बहुत अच्छी मिलती। अम्मू की सुंदरता के लोग आज भी कायल थे और फिर उस फ़ंक्शन के इतने सालों बाद अम्मू और एमजीआर फिर से आमने सामने हैं। और ये बिल्कुल वैसी ही मुलाकात थी जब वो दोनों पहली बार एक दूसरे से मिले थे। अम्मू का डांस खत्म होता है, खूब तालियाँ बजती हैं और एमजीआर अम्मू से मिलते हैं। दोनों को अपने पुराने दिन याद आते हैं। अम्मू के पास शिकायतें तो बहुत हैं, लेकिन अब वो पहले जैसी अम्मू नहीं थी। आज उसकी आँखों में ठहराव था और तभी एमजीआर उसके लिए एक जोरदार सीटी बजाते हैं, जिसे सुनकर दोनों हंसने लगते हैं।
क्या ये साइन है इन दोनों के वापस मिलने का? या फिर इस बार किस्मत अम्मू की कहानी में कुछ ऐसा लिख रही है जो अम्मू की सोच से ही परे था? कैसा मोड़ लेने वाली है अम्मू की ज़िंदगी? क्या एमजीआर फिर से अम्मू की लाइफ में वापस आ गया है? जानने के लिए सुनते रहिए Kuku FM originals love at politics story of Jayalalithaa and MGR only on Kuku FM सुने जो मन चाहे। को गले लगाना होता है। लेकिन जया ये सीन करने में कंफर्टेबल नहीं है। ये उनकी शायद पहली रोमांटिक फ़िल्म थी। टेक शुरू होता है और सब कुछ सही हो जाता है। और जैसे ही गले लगने वाला सीन आता, जया जी के एक्सप्रेशन गायब। ऐसा बार बार होने पर एमजीआर शूट रोककर कहते हैं कि ब्रेक के बाद करते हैं। सबको लगता है कि आज तो जया की क्लास लगने वाली है। लेकिन ब्रेक के बाद पहले ही टेक में शॉट ओके हो जाता है। सब बहुत खुश होते हैं और जया भी। जया शॉट के बाद सोचती है कि एमजीआर ने कितनी आसानी से सब सॉल्व कर दिया। क्या आप जानना चाहेंगे कि एमजीआर ने उस छोटे से ब्रेक में ऐसा क्या कहा जया से कि जया ने शॉट एकदम परफेक्ट दिया? एक्चुअली उस ब्रेक में वो जया के मेकअप रूम में जाते हैं और उनसे पूछते हैं कि दिक्कत क्या है। तो वो हिचकिचाते और शर्माते हुए बताती है कि वो सिचुएशन बहुत ऑकवर्ड है उनके लिए और उन्हें गले लगाने में वो कंफर्टेबल नहीं हो पा रही। तो इस पर एमजीआर उनसे कहते हैं, क्या तुम जब भी परेशान या खुश होती हो तो अपनी माँ को गले लगाती हो? जया झट से हाँ कह देती है। तो एमजीआर कहते हैं कि तुम ये सोचो कि तुम उस सीन में उस गाने को अपनी माँ के लिए परफॉर्म कर रही हो और ऐसा करके तुम बहुत खुश हो। उसी खुशी में तुम अपनी माँ को गले लगा लेती हो। तुम ऐसा समझो कि उस सीन में एमजीआर नहीं, तुम्हारी माँ है और तुम अपनी माँ को गले लगाती हो। और बस फिर क्या था, इसके आगे का तो आप जानते ही हैं, शॉट परफेक्ट जाता है। और इस एक इंसिडेंट से जया के मन में एमजीआर के लिए प्रेम के फूल खिलने लगे। फ़िल्म में जया और एमजीआर की इस जोड़ी को लोगों ने खूब सराहा और उनकी ये फ़िल्म सुपर डुपर हिट हो गई और इसके बाद इन दोनों का एक साथ फ़िल्म करने का सिलसिला शुरू हो गया। जया को किसी और के साथ फ़िल्में करने की मनाही हो गई थी। टाइम होने के बाद भी उसे बिज़ी रखा जाता था ताकि वो कोई और फ़िल्म साइन ना कर सके। एमजीआर हमेशा जया के लिए सेट पर स्ट्रॉबेरी आइसक्रीम मंगाते थे, क्योंकि ये उनकी सबसे फेवरेट आइसक्रीम थी। अब तो एमजीआर के घर से Jayalalithaa के लिए खाना भी आने लगा था। जया को खाने में आलू की सब्ज़ी बहुत पसंद थी, इसलिए डेली घर से आलू की सब्ज़ी बनकर आती थी। एमजीआर के ये छोटे छोटे जेस्चर जया का मन मोहने लगे थे और जया का एमजीआर के लिए अट्रैक्शन भी बढ़ने लगा था। वो तो जैसे सातवें आसमान पर थी। पहले कभी लगा ही नहीं था कि कोई उसका ऐसा ख्याल भी रख सकता था। उन्हें लगने लगा था कि मानो वो एक बच्ची बन गई है, जिसे बिना मांगे हर चीज़ मिल रही है। एमजीआर अपनी पत्नी सत्यानंदवती से बहुत प्यार करते थे, लेकिन उनकी डेथ हो जाती है और किसी रीजन की वजह से उन्हें फिर से शादी करनी पड़ती है।
उनकी दूसरी पत्नी का नाम था जानकी। पहली पत्नी की डेथ के बाद भी एमजीआर ने जया से रिश्ता नहीं छोड़ा। जानकी इसे अपनी किस्मत समझकर अपना पत्नी धर्म निभाती गई। वो एमजीआर को बहुत प्यार करती थी और उतनी शिद्दत से उनका ख्याल भी रखती थी। शूट पर जया के लिए खाना वो खुद बनाकर भेजती थी। जया ने एक बार उनकी पत्नी सत्यानंद वती की तस्वीर देख ली। वो वाकई में बहुत खूबसूरत थी। जया बिल्कुल उनकी तरह साज श्रृंगार करके एमजीआर के सामने आती है और यह इंसिडेंट एक शूट के दौरान हुआ था। सीन था कि एमजीआर अपनी पत्नी आमुदा को आवाज़ देते हैं और नीचे बुलाते हैं और इसी सीन में वो बिल्कुल वैसे ही रेडी होकर आती है जैसे उनकी वाइफ सत्यानंद वती हुआ करती थी। और जया को ऐसे देखकर एमजीआर खामोश हो जाते हैं। थोड़ी देर शांति रहती है, फिर पीछे से आवाज़ आती है। सर, आपका डायलॉग है, आप भूल गए। वो फिर भी शांत खड़े जया की ओर देखे जा रहे थे। और इस बार जया जी कहती हैं कि ब्रेक के बात करेंगे। सब एग्री हो जाते हैं। दोनों मेकअप रूम में जाते हैं और एमजीआर बहुत इमोशनल हो जाते हैं। जया को लगता है कि उन्होंने शायद एमजीआर का दिल दुखा दिया और वो रोने लगती हैं। जया जी कहती हैं कि वो ऐसा फिर कभी नहीं करेंगी। एमजीआर उन्हें माफ़ कर दे। तभी एमजीआर उन्हें अम्मू बुलाते हैं और उन्हें गले लगा लेते हैं। वो जया से कहते हैं कि वो उनकी पत्नी को अम्मू बुलाते थे और आज से तुम मेरी अम्मू हो। वो लम्हा उन दोनों के लिए बहुत खास था, क्योंकि ये पहली बार था जब दोनों एक दूसरे से अपने प्यार का इजहार करते हैं। तो यह है अम्मू का वो छोटा किस्सा जिसके लिए हमने आपको इतना इंतज़ार करवाया। मगर क्या जानकी ने इन दोनों के रिश्ते को स्वीकार किया? क्या जनता ने इनके प्यार को स्वीकार किया? कैसा बदलाव आने वाला था जया और एमजीआर के जीवन में? एमजीआर ने अपनी पार्टी और जनता की सेवा के लिए क्या अपनी अम्मू से हमेशा के लिए रिश्ता तोड़ दिया? जानेंगे Kuku FM originals love at politics story of Jayalalithaa and MGR के अगले एपिसोड में। ओनली ऑन कुकू एफएम सुने जो मन चाहे। अम्मू और बॉलीवुड। कैसा लग रहा है आप लोगों को हमारा Jayalalithaa जी के साथ इस सफ़र पे चलना? आप में से कई लोगों को लग रहा होगा कि उनकी ज़िंदगी कैसी ज़िंदगी थी। इतनी छोटी सी उम्र में क्या क्या देख लिया उन्होंने। जहाँ बच्चों के खेलने कूदने के दिन होते हैं, वहाँ इनके छोटे से कंधों पर परिवार नाम की ज़िम्मेदारी डाल दी जाती है। चलो अच्छा ही है, बचपन में जिस प्यार से वो दूर रही मतलब जो प्यार उन्हें नहीं मिला, वो उन्हें अब मिल रहा है। कोई तो है जो उन्हें समझ रहा है, उनके लिए वो सब कर रहा है जिसकी वो हकदार हैं।
लेकिन क्या समाज की नज़र में यह सब सही था? एमजीआर कोई छोटी मोटी हस्ती तो थे नहीं, जहाँ वो एक तरफ़ बड़े पर्दे के स्टार रहे, वहीं दूसरी तरफ़ वो अन्ना दुराई की पार्टी के सक्सेसफुल कार्यकर्ता भी थे। रील और रियल दोनों लाइफ में जनता से उनका कांटेक्ट होता ही था। तो क्या यह सब अब इन दोनों के लिए मुश्किल होने वाला था? प्यार करना तो बहुत आसान होता है, लेकिन मुश्किल होता है उसको निभाना। और वो भी तब जब आपकी ज़िंदगी की बागडोर आपके हाथों में ना होकर किसी और के हाथों में हो। और यहाँ वो किसी और, कोई ऐसा वैसा नहीं, बल्कि खुद जनता ही थी। अभी तक ये बात सिर्फ़ सेट पर थी, लेकिन प्यार की बातें छुपाए नहीं छुपती। और धीरे धीरे इनकी ये बातें इनके घर तक भी पहुँच गई। पता नहीं जानकी जी ने इसे कैसे स्वीकार कर लिया था, या फिर उन्हें यह लगता था कि एमजीआर जो करे, वो सब सही है। लेकिन उन्होंने कभी भी एमजीआर से इस बारे में कोई बात नहीं की। लेकिन हाँ बात अगर अधिकारों की करे तो जानकी जी के अधिकारों का कभी भी उन्होंने हनन नहीं होने दिया। जानकी जी अब भी अम्मू के लिए सेट पे आलू की सब्ज़ी अपने हाथों से बनाकर भेजती थी। आपको जानकर हैरानी भी होगी कि अम्मू ने खुद भी एमजीआर से उनके जीवन में उस स्थान की कभी डिमांड नहीं की, जो स्थान जानकी जी का था, और न ही कभी किसी अधिकार की बात कही। वो तो बस इसी बात से खुश थी कि एमजीआर उनसे प्यार करते हैं और उन्होंने उन्हें वो दर्जा दिया जो उनकी पहली पत्नी का था। जया को भले ही उन्होंने कितने ही हक क्यों ना दिए हों, लेकिन फैसले लेने का अधिकार अब भी सिर्फ़ और सिर्फ़ एमजीआर का ही था। अम्मू के जीवन पर एमजीआर की बहुत बड़ी छाप थी। अम्मू को स्क्रिप्ट की बहुत समझ थी। हम आपको बता चुके हैं कि उनके द्वारा किए गए चेंजेस सभी को बहुत अच्छे लगते थे और वो स्क्रिप्ट को एक नया ही मोड़ दे देते थे और वो बहुत इंपैक्टफुल भी होते थे। एक बार अम्मू को एमजीआर प्रोडक्शन हाउस में बुलाया जाता है तो वो बहुत खुश होती हैं और वो जब वहाँ पहुँचती हैं तो वहाँ का माहौल, वहाँ की हवा में वो शांति, वो सुकून देखकर उन्हें बहुत अच्छा लगता है। एमजीआर की फ़िल्म के सभी इंपॉर्टेंट सीन्स की फ़ोटो वहाँ लगी हुई थी और जितने भी अवार्ड्स अब तक मिले हैं उनकी भी। ये सब अम्मू को बहुत अट्रैक्ट करते हैं, क्योंकि कुछ ऐसा ही सपना उनका भी था कि वो भी कभी कुछ ऐसा हासिल करेंगी। जब वो एमजीआर के कैबिन में पहुँचती हैं तो वहाँ का इंटीरियर देखकर बहुत इंप्रेस होती हैं। एमजीआर के ऑफ़िस में किताबों के लिए एक अलग से बहुत बड़ा सेक्शन था। वो बिना हिचकिचाहट वहाँ पहुंचकर किताबों को पढ़ने और देखने लगती है। किताबों के लिए उनकी ये चाहत देखकर आप अंदाज़ा लगा ही सकते हैं कि उनके आगे पढ़ने की इच्छा अभी तक ज़िंदा थी। एमजीआर आते हैं और उन्हें कहते हैं कि चाहे और जितनी चाहे किताबें वो अपने साथ ले जा सकती हैं। अम्मू के चेहरे पर एक मुस्कान आ जाती है और आँखों में एक चमक। उन्हें इस बात का एहसास हो जाता है कि एमजीआर ही है वो, जिन्हें पता है कि मुझे क्या चाहिए। वो सब कुछ बिना कहे ही समझ जाते हैं। फिर एमजीआर कहते हैं कि उन्होंने उन्हें बहुत ही इंपॉर्टेंट काम के लिए बुलाया है। अम्मू पूछती है कि क्या? तब वो बताते हैं कि वो उनकी स्क्रिप्ट पढ़ रहे हैं और वो चाहते हैं कि तुम भी इस स्क्रिप्ट को पढ़ो।
आपको यह बात बहुत ही मामूली लग रही होगी कि यह कौन सी बड़ी बात है। वो इस फ़िल्म की हीरोइन है तो उन्हें तो स्क्रिप्ट मिलेगी, तब पढ़ लेंगी। लेकिन ऐसा नहीं था। उस टाइम पे फ़िल्म का हीरो बहुत ही इंपॉर्टेंट होता था। स्क्रिप्ट सबसे पहले उसके पास जाती थी। फिर वो खुद तय करता था कि इसमें क्या चेंजेस होने चाहिए। मगर फ़िल्म के हीरो के साथ साथ एमजीआर एक बहुत बड़े नेता भी थे तो उनकी स्क्रिप्ट अक्सर जनता के लिए होती थी, जिसमें वो अक्सर उनके मसीहा के रूप में निखर कर आते थे। और हीरो के अलावा स्क्रिप्ट के सिर्फ़ कुछ ही पार्ट बाकी किरदारों को दिए जाते थे, जिसमें जिसका जितना पार्ट होता था। इसलिए जब एमजीआर ने स्क्रिप्ट अम्मू को देने की बात कही तो वो बहुत स्पेशल था। एमजीआर को पता था कि अम्मू का चीज़ें देखने का नज़रिया कुछ अलग ही है। अम्मू ने उस स्क्रिप्ट को दो दिन में पढ़ लिया था। वो उनके ऑफ़िस जाती हैं, वहाँ उनके प्रोड्यूसर्स के साथ मीटिंग चल रही होती है। ये उसी फ़िल्म की मीटिंग थी जिसकी स्क्रिप्ट अम्मू को एमजीआर ने पढ़ने के लिए दी थी। अम्मू स्क्रिप्ट की बहुत तारीफ़ करती है। तो एमजीआर कहते हैं कि तारीफ़ करनी है तो उनकी करो जिन्होंने ये स्क्रिप्ट लिखी है। उस फ़िल्म के राइटर भी वहीं होते हैं। अम्मू ने कांग्रेस करती है और वो कुछ बोलने ही वाली होती है कि राइटर बोल उठता है कि फ़िल्म का क्लाइमैक्स उसका बेस्ट पार्ट है, जिसमें एमजीआर राजगद्दी पर बैठते हैं और इतना सुनते ही वहाँ बैठे सब लोग तालियाँ बजाने लगते हैं। सब बहुत खुश होते हैं। तभी अम्मू बोलती है कि मैं यही बोलना चाह रही थी कि पूरी स्क्रिप्ट बहुत अच्छी है, बस क्लाइमैक्स को चेंज करना पड़ेगा। और अचानक सब चुप हो जाते हैं। उन्होंने कहा कि एमजीआर को गद्दी पे नहीं बैठना चाहिए और वहाँ बैठे सब लोग भड़क जाते हैं कि वो ऐसा कैसे कह सकती हैं। एमजीआर सबको शांत करते हैं और अम्मू से पूछते हैं कि वो क्या सोचती हैं इस बारे में। इस सीन को लेके उनकी राय क्या है? तब अम्मू कहती है कि इस फ़िल्म में वो जनता के मसीहा हैं। जनता के लिए ही उन्होंने अपना सारा जीवन लगा दिया। इसलिए जीत के बाद गद्दी मिलने पर वो उस गद्दी को ना चुनकर जनता को चुने तो अच्छा होगा। एमजीआर समझ गए थे कि अम्मू क्या कहना चाह रही है। लेकिन राइटर ने पूछा, क्यों? तब अम्मू कहती है कि अगर एमजीआर उस गद्दी पे ना बैठे और वहाँ के राजा ना बनकर जनता के सेवक बने तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। उस राज्य में शासन किसी शासक का ना होकर जनता का हो तो ज़्यादा अच्छा है। वहाँ की जनता खुद आपस में मिलकर तय करे कि उसे क्या चाहिए, उसके राज्य के लिए क्या बेहतर होगा, वो ज़्यादा अच्छा है। किसी एक के ये तय करने से बेहतर है कि आपस में सब मिलकर कोई फैसला लें। और बस फिर क्या था। आप विश्वास नहीं करेंगे कि अम्मू के स्क्रिप्ट में इस चेंज से उस फ़िल्म ने कितनी कमाई की थी और वो उस साल की सुपर डुपर हिट हुई फ़िल्मों में से एक थी। और फिर उसके बाद तो जैसे इसका सिलसिला ही शुरू हो गया। एमजीआर अपनी सारी फ़िल्मों के स्क्रिप्ट के रिस्पॉन्सिबिलिटी अम्मू को ही दे देते। बहुत ही अच्छा समय गुजर रहा था। दोनों बहुत खुश थे। उनकी फ़िल्में भी बहुत अच्छा कर रही थी। अम्मू को तो विश्वास ही नहीं हो रहा था कि जो उसके साथ हो रहा है, वो सच है।
लेकिन आप भी जानते हैं, खुशियों की उम्र इतनी लंबी नहीं होती जितनी लंबी हम उसे देखना चाहते हैं। परिवर्तन संसार का नियम है और अब एक ऐसा ही परिवर्तन अम्मू के जीवन में भी आने वाला था। अम्मू को हिंदी फ़िल्मों से ऑफ़र आया था और उस फ़िल्म में उनके हीरो थे बॉलीवुड के सुपरस्टार। वो बहुत खुश थी क्योंकि वो जिसके साथ काम करने वाली थी वो वाकई में बहुत बड़े हीरो थे। अम्मू इतनी खुश थी कि वो एमजीआर के प्रोडक्शन हाउस में पहुँच जाती है। वहाँ एक मीटिंग चल रही होती है। ये मीटिंग इस बार उनकी पार्टी की होती है। लेकिन बेबाक अम्मू जो इस बात से इतनी खुश थी, अपनी खुशी और यह खबर सबसे पहले एमजीआर को देने पहुँच जाती है और मीटिंग के बीचों बीच जाकर खुशी से बताने लगती है कि उन्हें एक हिंदी फ़िल्म मिली है। सब के सब उसकी तरफ़ देखने लगते हैं। एमजीआर सिर्फ़ इतना ही कहते हैं कि बाद में बात करेंगे, अभी मीटिंग चल रही है। अम्मू ठीक है बोलकर वहाँ से चली जाती है। उनके जाते ही पार्टी के सभी कार्यकर्ता एमजीआर को कहने लगते हैं कि ये सही नहीं है, कोई भी आपसे मिलने ऐसे ही नहीं आ सकता, ये आपकी और आपकी पार्टी की इमेज के लिए सही नहीं है। एमजीआर कहते हैं कि बच्ची है, बात करेंगे तो समझ जाएगी। लेकिन उस दिन कुछ ऐसा भी हुआ था जो उन दोनों के रिश्तों के मायने भी बदलने वाला था। आखिर ऐसा भी क्या होने वाला था? क्या अम्मू ने वो बॉलीवुड फ़िल्म की या फिर एमजीआर कोई ऐसा फैसला लेने वाले थे जिसकी उम्मीद अम्मू ने कभी नहीं की थी? क्या होने वाला इस कहानी में आगे जानने के लिए सुनते रहिए Kuku FM originals love at politics story of Jayalalithaa and MGR only on Kuku FM. सुने जो मन चाहे। हमने आपको बताया था कि एमजीआर को अपनी पार्टी की भलाई के लिए अम्मू से दूर होना पड़ता है। अम्मू की लाख रिक्वेस्ट के बाद भी वो एमजीआर को मना नहीं पाती कि वो उसे छोड़ के ना जाए। अम्मू ने तो हर कॉम्प्रोमाइज कर लिया था, फिर एमजीआर ने ऐसा क्यों किया? अब तो उनके साथ सेट पे भी सिर्फ़ शूटिंग के लिए ही मिलती थी। क्या उनकी लाइफ का यही मोल है? हर बार हर रिश्ते में उनसे ही क्यों उम्मीद की जाती है? ये सब सोच रही अम्मू अपनी उन यादों से बाहर आती है और उसे समझ आ जाता है कि अब उसे खुद ही कुछ करना होगा। ऐसे ही वो किसी के भरोसे नहीं बैठ सकती है। लेकिन किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। अम्मू पर फिर से एक बड़ा पहाड़ टूटने वाला था। वो घर पहुँचती है और अपनी मां के कंधे पर सर रखकर खूब रोती है। अम्मू की मां को इस इंडस्ट्री का काफी एक्सपीरियंस था और शायद इसीलिए वो अम्मू को हमेशा समझाती भी रहती थी कि समझदारी से काम ले और किसी भी चीज में कोई जल्दबाजी ना करे। लेकिन अपनी मां को अपना दुश्मन मानने वाली अम्मू को यह समझ में आ गया था कि उसकी मां उसे किस दर्द से बचाने की कोशिश कर रही थी। अम्मू ने पूरी तरह अपने आप को कमरे में बंद कर लिया था। समय का कुछ होश नहीं रहता था। पूरा दिन सिर्फ उदास और रोती रहती थी और फोन के बगल में बैठकर एमजीआर के फोन आने का इंतजार करती रहती थी। लेकिन एमजीआर अपनी नई पार्टी के कामों में इस कदर उलझे हुए थे कि उन्हें पता ही नहीं चल रहा था कि उनकी अपनी अम्मू अब किस हालत में है।
वहाँ अम्मू की माँ की तबीयत दिन ब दिन खराब होने लगी। एक्चुअली उनकी तबीयत खराब तो पहले से ही थी, लेकिन इसकी खबर अम्मू को बिल्कुल नहीं थी, क्योंकि तब उनकी दुनिया कुछ और थी। अम्मू धीरे धीरे ठीक होने लगी और अपनी माँ के साथ उनके रिश्ते भी। अम्मू ने पहली बार महसूस किया था कि उसकी माँ उसे सच में कितना प्यार करती थी। शायद इसी प्यार और फ़िक्र की तलाश में वो एमजीआर की ओर खींची चली गई थी, जिस प्यार की उम्मीद उसे अपनी माँ से थी। कई लोगों का कहना है कि अम्मू का हर बात को सही और गलत के तराजू पर रखकर तौलने की वो आदत, बस उसी की वजह से वो हर रिश्ते से दूर हो जाती थी। उनका कहना था कि जो जैसा है वैसा ही होना चाहिए और वो सबको देखती भी इसी नज़रिए से थी। उन्हें बहुत दिक्कत होती थी लोगों को पहचानने में, इसलिए अपने रिश्तों में भी उन्होंने इस उतार चढ़ाव को बहुत झेला। खैर, अम्मू की अपनी माँ से नजदीकियाँ इन दिनों में काफ़ी बढ़ गई थी। लेकिन जैसा कि आपको बता चुके हैं कि उनके जीवन में एक नया मोड़ और एक नया तूफ़ान आने वाला था और उस तूफ़ान ने उनसे फिर से उनके सबसे करीबी रिश्ते को छीन लिया। अम्मू की माँ की मौत हो जाती है और अब अम्मू के पास उसका अपना कहने वाला कोई नहीं था। एक भाई था, लेकिन वो भी शायद ड्रग्स और नशे के चक्कर में पड़ चुका था, जिसकी वजह से उसे रिहेबिलिटेशन सेंटर में एडमिट कर दिया गया था और वहाँ से वापस आने के बाद वो अपने गाँव वापस लौट गया। अम्मू को उम्मीद थी कि अम्मू की माँ की मौत की खबर सुनकर एमजीआर उनसे मिलने ज़रूर आएँगे, लेकिन वो नहीं आए। और हाँ, उन्होंने अपना एक आदमी ज़रूर भेजा था, लेकिन वो खुद नहीं आ सके और इस बात ने अम्मू के दिल को चकनाचूर कर दिया था। अम्मू पूरी तरह टूट चुकी थी। लेकिन हाँ, इस बीच में एमजीआर ने बार बार उन्हें पार्टी ज्वाइन करने के लिए संदेशा ज़रूर भेजा था। अम्मू ये सब छोड़ के बहुत दूर जाना चाहती थी। अम्मू का फाइनेंस और उसकी मूवी की शूटिंग से रिलेटेड सारे काम उसकी माँ ही करती थी, लेकिन अब उसे ये सब खुद अकेले करना पड़ रहा था। वो धीरे धीरे कमज़ोर पड़ने लगी थी। इसी बीच किसी शूटिंग के काम से उन्हें कहीं बाहर जाना पड़ता है। वो अपनी फ़्लाइट की सीट पर बैठ के बाहर की ओर देख रही होती है कि अचानक उनके बगल में कोई आकर बैठ जाता है। वो पलट कर देखती है तो बगल वाली सीट पर एमजीआर बैठे थे। अम्मू की मां की डेथ के बाद यह पहली बार था जब वो अम्मू से मिलने आए थे, वो भी छिप छिपा कर। अम्मू कुछ देर तो वहाँ बैठ के उनको देखती रहती है और बोलती है, शायद आपको सुनने में बुरा लगे, लेकिन जो इंसान मेरी माँ के मरने पर मुझसे मिलने नहीं आ सकता, मैं उससे ऐसे नहीं मिल सकती। हिम्मत है तो सबके सामने एक अधिकार से मुझसे मिली है, वरना हमारा सफ़र यहीं तक था। और वो उन्हें वहाँ से जाने को कहती है। एमजीआर कुछ कहना चाह रहे थे, लेकिन उन्हें भी समझ में आ चुका था कि सिचुएशन वैसी नहीं रही जैसे पहले हुआ करती थी। अब उन दोनों के बीच में वो दूरियाँ आ चुकी थी जिसके फासले अब चाहकर भी कम नहीं हो सकते थे।
कहते हैं समय के साथ सारे घाव भर जाते हैं, लेकिन कुछ घाव ऐसे होते हैं जो नासूर की तरह बस चुभते रहते हैं। और अगर आपने उन्हें निकालने की कोशिश की तो सबसे ज़्यादा तकलीफ़ भी आपको ही होगी। यहाँ एमजीआर अपनी पार्टी को मज़बूत बनाने में लगे हुए थे, जिसके चलते अम्मू की यादें उन्हें उतनी तकलीफ़ नहीं दे रही थी। लेकिन अम्मू के लिए सब उतना ही मुश्किल हो रहा था। उसे हर रोज वही बातें यादें बनकर परेशान करती रहती। लेकिन फिर एक दिन वो डिसाइड करती है कि वो अपनी ज़िंदगी ऐसे ही रोते पिलखते नहीं गुजार सकती। उनके साथ जो हुआ, उसमें उनकी कोई गलती नहीं थी तो सजा भी वो नहीं भुगतेगी और फिर से वो काम की तलाश करने लगती है। तभी उन्हें एक नए डायरेक्टर की ओर से कॉल आता है कि एक फ़िल्म है जिसमें वो लीड रोल पर है, लेकिन फ़िल्म का बजट बहुत कम है। बहुत कम चांसेस हैं कि फ़िल्म रिलीज़ ही हो तो किसी भी ब्लॉकबस्टर की भी उम्मीद ना करे। सुना है कुछ नहीं से तो कुछ तो बेहतर ही है, क्योंकि अम्मू बहुत दिनों से कुछ नहीं कर रही थी तो उन्हें लगा कि उन्हें यह फ़िल्म कर लेनी चाहिए। पैसे भी उन्हें घर चलाने के लिए पैसों की ज़रूरत तो थी ही। अरे हाँ, इन सब में आपको ये बताना तो भूल ही गए कि क्योंकि अब उनकी माँ नहीं थी तो उन्हें पता ही नहीं था कि घर कैसे चलाना है। जब तक पैसे थे तो कोई दिक्कत नहीं थी, लेकिन जैसे ही पैसे कम होने लगे तो घर का खर्चा चलना भी मुश्किल हो गया था। अच्छा, उनकी सिचुएशन उनकी माँ के ज़िंदा रहते ही चालू हो गई थी, बस उनको इस सब की कोई खबर नहीं थी और माँ के जाने के बाद सिचुएशन और खराब हो गई, इसलिए घर के नौकरों को भी निकालना पड़ गया। लेकिन दो लोग थे जिन्होंने उनका साथ कभी नहीं छोड़ा। उनमें से एक थी उनकी खाना बनाने वाली और साथ ही घर का ध्यान रखने वाली Amma, और दूसरे थे उनके ड्राइवर जो उनकी माँ के गाँव के थे। वो हमेशा अम्मू के साथ रहते थे, घर बाहर, शूट पर, हर जगह। और इसीलिए अम्मू को जितना अच्छे से वो जानते थे उतना अच्छे से उन्हें कोई नहीं जानता था। उनका नाम था माधवन। अम्मू भी उन्हें बड़ा सम्मान देती थी और माधवन भी उन्हें बड़ी अच्छे से चीजों की सही परख करना समझाते थे। आपको पता है, इन दोनों ने सैलरी न मिलने पर भी अम्मू को कभी नहीं छोड़ा और अम्मू को इस बात की कोई खबर भी नहीं थी। तो धीरे धीरे जब उनकी तबीयत में थोड़े बहुत सुधार आने लगा तब उन्हें सच्चाई का पता चला। इसलिए अम्मू ने बिना कुछ सोचे समझे उस मूवी के ऑफर को एक्सेप्ट कर लिया और उस मूवी के सेट पर पहुँचते ही उनकी मुलाकात होती है शोभन बाबू से। शोभन बाबू जो इस मूवी के डायरेक्टर भी थे और राइटर भी, वो भी कोई ऐसी चमक धमक टाइप की मूवी नहीं थी। उसका कॉन्सेप्ट थोड़ा डिफरेंट था, इसलिए कोई बड़ा प्रोड्यूसर उन्हें फंड भी नहीं कर रहा था। इसलिए इस मूवी में ज्यादातर नए लोग ही थे। फ़िल्म की शूटिंग चालू होती है और बहुत सारी मुश्किलों और तकलीफों से गुजरने के बाद शूटिंग पूरी हो जाती है। अम्मू सेट पर हमेशा की तरह इस बार भी सबके लिए अट्रैक्शन का पॉइंट बनी रही और इसी के चलते कब शोभन बाबू भी उनकी ओर खींचे चले गए उन्हें पता ही नहीं चला। लेकिन इस बार अम्मू बहुत केयरफुल थी। उनका पूरा ध्यान सिर्फ और सिर्फ अपने काम की तरफ था। लेकिन उन्हें इस बात का पता भी चल चुका था कि शोभन बाबू उनमें दिलचस्पी लेने लगे, क्योंकि अम्मू के करेक्शन हमेशा।